के पूर्ष करेंगे कंशल्टन दे टो डे प्रॉब्लम निक这ट ग Players का इस Georgetown दीट के पारे र OS लृटम वह ाउदम dol रोज हमारे पास patient आते रहते हैं कि दक्ताः गैस हो गया गैस हो, दिक्कत आ रही है, पेट फूर रहा आ है, परिशानी हो रही है, ऩ। टेजारा बन रही है. तो इसका क्या treatment हो सकता है और इसका कारण क्या है? तो सबसे पहले हमें यह समझना है कि यह gas है क्या यह कहां से आता है तो जो हमारे पेट में, digestion में जो gas होता है उसके दो reason होते हैं एक होता है जब हम खाना खाते हैं, पानी पीते हैं तो हम खाना swallow करते हैं, अंदर निगलते हैं उस swallowing process में खाने के साथ-साथ कुछ हवा भी हमारे पेट में जाती है और हमारे पेट में फिर गूमता रहता है और दूसरा gas का origin होता है, कारण होता है जो हम खाना खाते हैं जो उसका metabolism होता है, जो खाने को काटने की प्रक्रिया होती है जो खाने का digestion होता है उस digestive process में कुछ गैस बनता है तो गैस के दो कारण मोटा मोटा होते हैं एक swallowed air जो हम खाना खाते के time पे swallow करते हैं और तूसरा जो अंदर का metabolism है तो यह ज्यादा कैसे बनता है ज्यादा बनने का कारण है अगर हमने swallow ज्यादा किया वो क्यों swallow ज्यादा करते कभी हम fast तेज तेज खाना खाते हैं जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो swallowing ज्यादा होती है या कभी हमने glass उंचा रखके करते पीते हैं तो हमारे साथ वो air ज्यादा अंदर जाता है और दूसरा कभी कभी intestines में कुछ infections bacterial over growths कुछ bacterial changes होते हैं जिसके कारण gas की tendency ज्यादा ब करता है जिससे गैस ज्यादा बनता है और कभी कुछ खाने के पदार्थ हैं कुछ vegetables हैं या कुछ pulses हैं जिनसे gas production ज्यादा होता है तो यदि आपको गैस ज्यादा बन रहा है मतलब गैस बनना किसको बोलते हैं पेट फूल गया डकारे ज्यादा आ रही हैं या लैट्री के रा ली अच्छी तरह से चबा के खाना खाना है मरलब हरीडली जलबाजी में खाना नहीं खाना है और पानी कभी भी उंचे से नहीं पीजिए और तीसरा फिर अगर फिर भी गैस ज्यादा बन रहा है तो कुछ vegetables हैं इतनका मैं नाम लूँगा जैसे एक तो pulses हैं दाले हैं राज गैस का production अंदर कम होगा तो आपको relief आ जाएगा इसके बाद भी अगर problem रहती है आपने खाने का भी ख्यार रखा और वेजिटेबल वगरा का भी ख्यार रखा दूसरा खाने के बाद कुछ देर आदा पोना गंटा टहलना गूमना या योगा वगरा करना ये भी गैस में फ किसी बिमारी से बन रहा है तो उसका रोक थाम उसका treatment करना जुरूरी है क्योंकि कभी कभी गैस का कुछ अंदर ऐसा भी problem होता है जो आगे जाके दिक्कत हो सकता है जैसे आंतों में कभी कुछ swelling आ रही है या आंतों में infection जादा हो रहा है या कभी कभी आंतों में कोई ulcer type problem ह हो रही है तो वह हमें gas का जैसा sensation देता है कई बार मरीजों को आतों में problem होती है तो उनको समझ में नहीं आता है कि यह गैस है या अंदर उनी कुछ pain है तो डॉक्टर आपको देखके समझ के symptom देखके पेट का examine करके हो सकता है कुछ test order करें जिससे यह समझने में हमें easy होगा कि यह gas है normal gas है को खराब किसम का problem है या अंदर कोई serious problem चल रही है जिसके लिए आगे का treatment हमें करना चाहिए और दूसरी बात मैं यह कहना चाहूँगा कि कई बार मरीजों को gas के बारे में यह भी एक गलत फहमी होती है कि gas पेट से निकल के सिर पे जाता है जोड़ों पे जात उसमें कुछ और भी reason हो सकते हैं जैसे मरीज हमारे पास आते हैं कि gas हो गया तो हम पूछते क्या दिक्कत है बोलें सिर में दर्द है हम पूछते कोई ने की अदर्द है कोई हाजमे की problem है बोलते नहीं बस केवल gas है और सिर में दर्द है इसका मतलब है आपको एक बार newron को दिखाना पड़ेगा, सिर के स्पेशलिस्ट को दिखाना पड़ेगा, कि ब्रेयर में कुछ प्रावल्म है क्या, हमेशा हर एक प्रावल्म को गैस पे मत डालिए, कई बार पेशन्ट लोगा हार्ट में प्रावल्म होती है, हार्ट अटैक टाइप दिक्कत आती है, तो मरी में दिकत भी हो सकती है तो उसका प्रॉपर एसेसमेंट करना खयाल करना अपने सिम्टम को समझना और इन केस नहीं क्लियर हो पा रहा है तो नजदी की डॉक्टर को दिखाई है हॉस्पिटल में आ जाई और इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट कराई थेंक यू वेरी मच नमस्कार